शैम्पू के साथ सिर्फ एक चीज़ मिलाकर लगानी होगी दोस्तों, और आपके बाल भी किसी एक्टर से कम नहीं लगेंगे। बालों को घना, लंबा और काला करने के लिए दोस्तों ये ट्रिक बहुत ही फायदेमंद होती है और इसके लगाने के बाद में आपके बाल हैं वो एकदम ही नरम, मुलायम और सॉफ्ट आपको नजर आएंगे। आपको लगाते ही हाथों हाथ इसका रिजल्ट नजर आएगा दोस्तों। तो चलिए देख लेते हैं कौन सी है वो चीज़। हमने यहाँ पे एक कटोरी में चाय की पत्ती ली है। इतनी चाय की पत्ती का इस्तेमाल नहीं होगा, इसमें से सिर्फ आपको एक चम्मच चाय की पत्ती ही लगेगी। और चाय की जो पत्ती है ये चाय बनाकर पीने के साथ साथ आपके सौंदर्य को निखारने में भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। आप इसका स्क्रबर बनाकर अपने फेस पे लगा सकते हैं। आप इसका गोल बनाकर अपनी मेहंदी के अंदर डालकर अपने बालों को बहुत ही ज़्यादा नरम और मुलायम बना सकते हैं। जो तरीका आज मैं आपको बता रही हूँ ये आपके बालों के लिए इतना ज़्यादा फायदेमंद है कि आपको एक बार में ही इसका असर दिखाई देगा और आप इसे बार-बार लगाना पसंद करोगे। सिर्फ आपको सप्ताह में एक बार इस तरीके से अपने बालों को धोना होगा दोस्तों, और आपके बाल एकदम सुंदर, मुलायम और नरम, लंबे, काले, घने हो जाएंगे। आपको लगाने के बाद में तुरंत ही इसका असर दिखाई देगा। और जो ये ट्रिक है इसमें आपको कुछ भी ज़्यादा झंझट करने की ज़रूरत नहीं है। जो तरीका आज आपको मैं बता रही हूँ आपको पहले किसी ने नहीं बताया होगा इतना आसान तरीका घर में ही अपने बालों को एकदम नरम मुलायम बनाने के लिए। अगले प्रोसेस में हमें क्या करना है दोस्तों, गैस के ऊपर एक पतीले में और यहाँ पे हमें कम से कम आधा गिलास पानी लेना होगा। आपको पानी किस हिसाब से लेना है, जैसे आपके बाल हों, बालों की लंबाई कितनी है, आपको कितना पानी लग जाता है बालों को भिगोने के लिए, तो उसके हिसाब से यहाँ पे आप एक गिलास या फिर आधा गिलास पानी ले लें, जितना आपके बालों के लिए परफेक्ट रहेगा। पानी में अब बॉईल आ चुका है दोस्तों, तो अब हमें क्या करना है, जो हमने चाय की पत्ती ली है इसमें से हम यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच चाय की पत्ती इसके अंदर डाल देंगे। और इस चाय की पत्ती को अब हम गैस का फ्लेम कम करके कम से कम पाँच मिनट तक बॉईल होने देंगे। जो हमने इसके अंदर पानी डाला है ये उबलकर थोड़ा सा कम हो जाना चाहिए और जो चाय की पत्ती है उसका जो कलर है एकदम अच्छे से पानी के अंदर आ जाना चाहिए। जब आपको लगेगा पानी जो है डार्क कलर का आपको नज़र आने लगा है तो आप गैस का फ्लेम बंद करके और इसको ऐसे ही छोड़ दे जब तक कि ये हल्का सा ठंडा हो जाए। ठंडा होने के लिए, क्योंकि गरम-गरम का इस्तेमाल हमें नहीं करना है, ये ठंडा हो जाना चाहिए। तो गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको छोड़ देते हैं साइड में। चाय पत्ती का पानी जो है ठंडा हो गया है, अब इसको छान कर लेंगे यहाँ पे। तो कोई भी आप गिलास, कटोरी या बाउल ले ले, उसके अंदर इस तरीके से छान ले। और ये जो चाय की पत्ती है इसको आप चाहें तो एक बार चाय बनाकर पी सकते हैं, इसको फेंके नहीं, अभी भी इसमें काफ़ी सारा जो है चाय बचा हुआ है, आप बना सकते हो आराम से एक बार की चाय। तो यहाँ पे पानी आप देख रहे होंगे ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है। बस इसी तरह ठंडा करने के बाद में इस्तेमाल करना है। अब इसमें हमें एक शैम्पू का पाउच, जो भी आप शैम्पू इस्तेमाल करते हो, अगर आपके पास पाउच नहीं है, बोतल है, तो आप एक चम्मच भरकर इसके अंदर डाल लें और पाउच है आपके पास तो एक पाउच इसके अंदर आप पूरा शैम्पू का डाल लें, या फिर आप अपने बालों के हिसाब से भी शैम्पू डाल सकते हो। बाल अगर आपके ज़्यादा घने हैं तो आप दो सीसे का इस्तेमाल भी कर सकते हो, जितना आपको लगे आप इसके अंदर शैम्पू डाल लें। शैम्पू को अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से इसको मिला लेना है, बिल्कुल अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद में ये कुछ आपको इस तरह का दिखाई देगा। इसके बाद में इसमें हम डालेंगे यहाँ पे नींबू। तो अगर आपको रूसी की शिकायत है तो भी नींबू आपके लिए फ़ायदेमंद है। आप यहाँ पे एक नींबू डाल लें अगर सिर में रूसी है आपको, और अगर आपको रूसी नहीं है सिर में तो सिर्फ आप यहाँ पे आधे नींबू का इस्तेमाल कर लें। नींबू जो है बालों के लिए बहुत ही बढ़िया रहता है। तो इस तरीके से इसमें हम आधे नींबू का रस ऐड कर लेंगे। ये जो सॉल्यूशन हमने बनाकर तैयार किया है दोस्तों, ये आपके बालों के लिए, आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आप चाहें तो इस तरीके से फेस पैक बनाकर भी अपने चेहरे पर लगा सकते हो। उसकी जो वीडियो है वो भी आपके साथ मैं शेयर करूंगी, आगे आपको बेहद फ़ायदा देने वाली है। तो यहाँ पे हमने बिल्कुल अच्छे से शैम्पू और नींबू को मिला लिया है। अब इसको लगाने का तरीका भी मैं आपको बता देती हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे आप एक तरीका ये है कि आप रुई ले लें थोड़ी सी और इसके अंदर डीप कर करके आप अपने सिर में इस तरीके से अपने स्कैल्प पे लगा सकती हैं, जिससे कि आपको रूसी वगैरह की शिकायत होगी तो वो भी दूर हो जाएगी। बस इस तरीके से आपको लगा लेना है पूरे स्कैल्प के ऊपर। इस तरीके से लगाने के बाद में आपको एक दो मिनट सिर की मसाज करनी होगी और फिर आप अपने सिर को धो सकते हैं, बालों को धो सकते हैं। और दूसरा तरीका ये है कि आप जब नहाने के लिए बाथरूम में जा रहे हैं तो बालों को इस तरीके से नीचे करके और जो पूरा सॉल्यूशन हमने बनाकर तैयार किया है इसको अपने बालों पर डालकर बिल्कुल अच्छे से हाथों से आप मसाज कर लें। कम से कम दो तीन मिनट आपको लगानी ही होगी इस तरीके से। और उसके बाद में आप ठंडे पानी से या नॉर्मल टेम्परेचर के पानी से अपने बालों को धो लें। दोस्तों सच मानिए आपके बाल जो है एकदम ही नरम, मुलायम और बिल्कुल काले, लंबे और घने हो जाएंगे। दोस्तों करना आपको कुछ भी नहीं है, सिर्फ आपको शैम्पू में ये चीज़ मिलाकर लगानी होगी। अगर आप भी अपने बालों को सुंदर और स्वच्छ बनाना चाहते हैं दोस्तों तो ये तरीका ज़रूर अपनाएं। अगर आपको आज का ये तरीका पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना। चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।